नमस्कार मैं हूँ वज्या और आप देख रहे हैं फिल्मी वीक माइक्रूल जेक्सन की बायों पे करना चाहते हैं टाइगर शॉप और बता दिया क्या है इसकी पीछी की वज़ा विल्फिल्म स्टुडेंट ऑफ दे येर टू स्टार अक्टर टाइगर शॉप अपनी फिटनेस और डैंस को लेकर अक्सर सुर्खियों में रहते हैं एक बार फिर इस फिल्म में वो डैंस और फिटनेस का जबरतस्त लोहा मनवाते नजर आ रहे हैं कुछ वक्त पहले ये खबर आ रही थी कि टाइगर शॉप फुटबॉलर बाई चुंग भूतिया की बायोपिक में काम करेंगे बलकि जब टाइगर से इसके बारे में पूछा गया तो उन्होंने इसे इंकार कर दिया उन्होंने कहा कि अगर बायोपिक करना भी चाहूंगा तो माइकल जेक्सन की और तलब है कि टाइगर ने माइकल जेक्सन की बायोपिक करने की च्छा जाहिर की है टाइगर ने बताया कि उनकी लाइफ में माइकल जेक्सन का क्या रोल है सोर्सस की माने तो टाइगर नेक इंटर्वे में बताया जब मैंने फिल्म हीरो पंथी साइन की थी उस वक्त ही सोचा था कि मुझे माइकल जेक्सन की तरह डांस करना है इसलिए मैं बॉलिवर्ड के सूपर हीरो रितिक रोशन के डांस का भी बड़ा फैन हूँ आज मैं जहां हूँ उसकी वज़ा सिर्फ माइकल जेक्सन है क्योंकि वही मेरी पहली प्रेना थे पहली फिल्म साइन करने से एक साल पहले ही मैंने जैंस सीखना शुरू कर दिया था भले ही लोगों को लगता हो कि मैं बच्पन से ही डैंस करता हूँ तो ऐसा सोचना गलत है सूर्सिस की माने तो उसी इंटर्विव में उन्होंने बताया कि मैंने अपनी डैंस का सफ़र 6 साल पहले ही शुरू किया था मेरी बौडी बहुत सक्त थी इसलिए मुझे डैंस करने में बहुत महनट करने पड़ी मैं बहुत शर्मी लावी हूँ और इसे खत्म करने के लिए भी मुझे काफी समय लगा लेकिन अभी भी पूरी तरह से खत्म तो नहीं हो पाई लेकिन पहले के मुकाबले अब काफी खुल गया हूँ उन्होंने कहा कि मैं आक्शन डूमैंस के साथ फ्रेयलिस्टिक फिल्में भी करना चाहता हूँ बॉलिवुड में लगातार बन रही बायपिक पर टाइगर ने कहा यह सच है कि कई जाने माने लोगों की बायपिक बनी और अभी भी जारी है जहां तक मैं मानता हूँ तो मैं माइकल जिक्सन की बायपिक करना चाहता हूँ तो यह है टाइगर के दिल की बात जोन होने बताया कि किस तरह से वो अटाज्ड है माइकल जिक्सन से और वो करना चाहते हैं माइकल जिक्सन की बायपिक तो दिखते हैं टाइगर की ये दिली तमनाग का पूरी होती है टाइगर का जवाब नहीं वो सूपर डूपर हिट डैंसर हैं और उनके डैंस के दिवाने सभी हैं फिल्म स्टुडेंट ओफ दे येर 2 के प्रमोशन्स पर भी टाइगर ने अपने डैंस का जल्वा दिखाया था फिल्हार इस वीडियो में बस इतना ही